very good morning to all of you in this video I am going to talk about bacterial vaginosis candidiasis and trichomonas vaginitis बहुत ही important short knots है university exam के लिए at the same time mcq के लिए भी बहुत important है ठीक है तो चलिए start करते है यह आपको diagram दिखा रखा है यह इस बार question में होता है ठीक है तो basically यह diagram clue cell का है है ठीक है तो क्लूसिल क्या होता है है ना कैसे formation होता है तो अभी मुखसा बेके करके देखेंगे तो चलिए start करते हैं मैंने यहां पर सारा कुछ है ना एक ट्रेडिंग बना करके लिखा हुआ है तो एक्जाम में अगर question आता है तो कोशीश की जाएगा ना जैसे मैंने यहां पर sequence follow किया है आप लोग भी विडियो में ठीक है मैं लिंक description पर डाल दोंगा आप वोसे देख लिएगा तो कुछन पूचा जाएगा बाई जो बेक्टिरिल वेजिनोसिस है उसका जो और्गेनीजम है और कौन सा और्गेनीजम रिस्पांसिबल है कौन सा और्गेनीजम डॉडरलीन बैसलाई और लेक् देखने के लिए मिल सकता है बट मुस्ट कुमन पूचा जाए दो गार्डिनेला बेसलाई एंड बैक्टिरियल वेजिनोसिस इस दा मुस्ट कुमन इंट्रेक्शन अब देखने के लिए ना और मुस्ट कुमन वेजिनाइटिस यह भी कुछन बहुत बार पुछा जा चुका अब बात करते हैं Candidiasis ऐसा कौन-पौन सा कंडिशन जा पर हम इम्मुनिटी कम देखने के लिए मिलेगा ना इम्मुनिटी में डिक्रिमेंट देखने के लिए मिलेगा जैसे कि डियाबीटीस मेलिटर्स कोई इम्मुन कंप्रमाइज इंडिविजॉल है जैसी के चाई भी क होता है इम्मुनिटी में रिडेक्शन होता है और जो नॉर्मल हमारा फ्लोरा उसमें अल्टरेशन होता है और हमें Candidiasis देखने के लिए मिलता है मैंगर आपको एक पॉइंट बोलनों तो थोड़ा सब्सक्राइब लगेगा ना जो Candida albicans है ठीक है वो नॉर्मली है ना 10 to 15 पॉपुलिशन में ना 10 to 15 पॉपुलिशन में देखने के लिए आपको नॉर्मल भी मिलेगा ठीक है तो वहां पर कोई पैसलोजी नहीं कॉस्ट करता है क्योंकि वहां का इम्मुनिटी में कोई ब्रीच आएगा तो फिर से Candida वहां पर एप्लीकेट करना स्टार्ट कर देग ठीक है और ट्राइकोमोनास वेजिनेटिस के वरें तो मैंने बोल दिया इसेक्शुली ट्रांस्मिटेड डिजीज अगर आप से कोशन पूछा जाए क्या पार्टनर ट्रीट्मेंट कहां पर ज़रूरी है और बैसा बात है कोमन सेंस ट्राइकोमोनास वेजिनेटिस वीच व टॉकिंग अबाउट ओर्गनिज्म साइन एंड सिंप्टम्स तो बिसिकली जो बैक्टेरिल वेजिनोसिस है डाट इस ड्यूटू गार्डिनला बेसलाई है ना हम लोगों यह बात पहले ही कर लिया है जो केंडिडिएसिस डाट इस ड्यूटू केंडिटा अल्बिकेंस और अगर यह ऑप्सं नहीं रहे तो फिर केंडिडा गलेबरेट्डा अगर यह भी नहीं रहे तो फिर कैंडिडा ट्रॉफिकलिस। और ट्रैपास वेजिनेटिस। करते होता है नाम से बता चलदा प्रकमोनैस वेजिनलेज係 से ट्रकमोनैस वेजिनलेज एक Chris f contaminated masters प्रोट आया क्या मैंने बोला यूनिसल्लाइड流 लेफ लाइड स्वेद्रेडद प्रोटोच और बात कर्ते हैं स्पालेश्चन still एकशली तो वैसिकलि जो बैक्रील बेट्रियुक्त का पैसे अउट है 500 और तो आपके पास आएगा तो आप उसे पूछा का स्मेल ॉइक है यह पिस फुट्प भी डिस्चार्ज लेके जो पेशेंट हुआ आपके पास आएगी जो केंडिडियस की पेशेंट होगी वो क्या बोलेगी करडिवाइट हाना या फिर कॉर्टेज चीज लाइक डिस्चार्ज हाना हो रहा है मेरे को डॉक्टर ठीक है और जो ट्राइकोमोनास वैजिनेटिस की अब आप आप अपसे पूछो है क्या लाल है क्या या फिर वहां पे खुजलाता है क्या इचिंग होता है तो पेशेंट जो बैक्टेरिल वैजिनोसिस की होगी वह लेगी नहीं डॉक्टर साय वहां पे लाल भी नहीं है और इचिंग भी नहीं होती है तो इंफ्लामेशन रेडनेस और इचिंग ठीक है वह एबसेंट है कहां पे बैक्टेरियल वैजिनोसिस में बट यह तीनों Candidiasis में भी और Trichomonas Vaginitis में भी तो यहां पर पेशेंट बस डिस्चार्ज लिखने आएगा पेशेंट बोलेगा भाई बहुत ज्यादा है ना बहुत ज्यादा इचिंग होती है ठीक है और Candidiasis में स्प्लैस डिस्विया देखने के लिए मिलेगा लास्ट पॉइंट साइन साइन में बैक्टिकल वेजिनोसिस में आपको कुछ भी देखने के लिए मिलेगा ठीक है ना कुछ भी नहीं मिलेगा कोई रिदमा नहीं कोई डिमा नहीं है जो इंफामेटरी साइन है वह अपको देखने के लिए लेका है लेकिन Candidiasis में आपको अच्छा-खास एडेमा अच्छा-खास एड़िमा लेई-मेजोरा और जो वैल्विलर् एरिया है वह आपको देखने के लिए ठीक है मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है बट मिली जाता है mostly ठीक है इरिदम और एडिमा मिलेगा कि इसका लेबिया का और वल्बूलर इसके अब बात करते हैं ट्राइको मुनास वेजिनेटी इसलिए मैंने तिनों का साइन बताया आपको स्ट्रावेरी जैसे रेड होता है और बीज़बा होता इस पॉट्रेड वैसा आपको सर्विक्स और वजायना देखने के लिए मिलेगा ठीक है तो इस वीडियो में मैंने अंडरलाइंग पैथलोजी और जो और अर्गेनिज्म रिस्पॉंसिबल है और जो सिंटम्स और साइन इस पर बात किया है अब नेक्स्ट वीडियो में मैं इन्वेस्टिगेशन और जो हमारा ट्रीटमेंट होगा और जो सिंड्रोमी के अप्रोच होगा उस पर बात करूग thank you